आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ व्रत का एक ऐसा नाश्ता जिसे हम बहुत ही कम ऑयल में बनाकर तैयार करेंगे और नाश्ता खाने में सुपर टेस्टी है, झटपट बनके तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले ये नाश्ता बनाने के लिए मैंने आधा कप लिए हैं sabudana. साबूदाना को भिगोना नहीं है, बिना किसी झंझट के आसानी से नाश्ता बनाएँगे। साबूदाना को पैन में डालना है और लो फ्लेम पर इन्हें ऐसे लगातार चलाते हुए आपको ढाई तीन मिनट तक रोस्ट करना है, ठीक है। तो बस ऐसे लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लें। ध्यान रखें गैस का फ्लेम हाई बिल्कुल भी ना रखें। तो यहाँ पर जो साबूदाना है इस तरह रोस्ट करने से क्या होगा, इसका जो मॉइस्चर है वो निकल जाएगा। तो अब साबूदाना को रोस्ट करने के बाद ठंडा करें और ठंडा करने के बाद आप इसे एक मिक्सी के जार में डालकर तैयार करें और बस जार का ढक्कन बंद करें और इसे पीस लें। रोस्ट करने से जब हम साबूदाना को पीसते हैं तो बारीक पाउडर बन जाता है और जब आप बिना रोस्ट किए इसे पीसते हैं तो जो पाउडर है वो बारीक नहीं बन पाता है, हल्का दरदरा रह जाता है। तो ये एकदम बारीक पाउडर अब बनकर तैयार हो चुका है। तो ये जो पाउडर है इसे हम निकाल लेते हैं बोल में और अब हम इसमें डालेंगे आलू। तो ये मैंने तीन छोटे साइज़ के आलू लिए हैं जिन्हें उबाल कर छील लिया है और आलू एकदम ठंडे हैं, गर्म आलू नहीं होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखना। अब इन आलू को ऐसे ग्रेट करके हम इस साबूदाना के पाउडर में डाल देते हैं। तो जब भी आप व्रत रखें तो इस नाश्ता को झटपट बना सकते हैं, या आपका व्रत नहीं है तब भी आप इसे रेगुलर नाश्ता के लिए कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैंने तीनों ही आलूओं को घिसकर इसमें डाल दिया है। अब हम डालेंगे कुछ मसाले। तो आधा चम्मच इसमें जा रहा है अदरक, अदरक को मैंने घिस के डाला है। और ये इसमें जा रही हैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप व्रत में हरी मिर्च नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। और ये मैंने लिया है दो चम्मच दही, इसमें दही डाल देंगे, फ्रेश दही है। दही डालने से नाश्ता में और भी बढ़िया टेस्ट आएगा। आधा चम्मच सेंधा नमक डाल दिया है जो व्रत में खाया जाता है। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। और अब यहाँ हम इसमें डालेंगे पानी। तो थोड़ा पानी डाला है पहले, अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और अभी ये काफ़ी गाढ़ा है तो मैंने और पानी डाल दिया है। इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे, इस तरह थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें और मिक्स करते जाएं। अब यहाँ थोड़ा पानी और डाल दिया है। तो इस तरह टोटल इसमें मैंने डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है। देखिए इस तरीके का मैंने इसे तैयार कर लिया है। और अब यहाँ जो नाश्ता है हमारा अच्छा क्रिस्पी बने तो इसके लिए मैंने इसमें डाल रही हूँ राजगिरी का आटा। ये देखिए मैंने इसमें दो चम्मच राजगिरी का आटा डाल दिया है।
इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अगर आप इसमें राजगिरी का आटा नहीं डालना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है, केवल आप साबूदाना का पाउडर और आलू से भी ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ गैस पर एक पैन रखा है, इसमें आधा चम्मच घी डाल दिया है और घी को ऐसे स्प्रेड कर दिया है। अब जो बैटर है इसे हम पैन में डालेंगे। तो यहाँ पर लगभग दो चम्मच के करीब बैटर डाल दिया है और इसे ऐसे स्प्रेड कर देंगे। इसे हम गोल शेप दे देंगे ऐसे। बहुत ज़्यादा मोटा मैं इसे नहीं बना रही हूँ, हल्का सा पतला ही रखा है मैंने इसे, ताकि से जो नाश्ता है ना बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी कुरकुरा सिक कर तैयार हो, अंदर से कच्चा बिल्कुल ना रहे। इसे इस तरह शेप देने के बाद मैं इसे कवर कर दूंगी। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ लो रखा है और लो फ्लेम पर इसे लगभग दो मिनट के लिए एक तरफ से सिकने दें। और ये देखिए इसके साइड्स जो हैं हमें दिखाई दे रहे हैं, ये गोल्डन हो चुका है। बस अब ये जो नाश्ता है इसे आप पलट दें, बहुत ही बढ़िया। तो बस अब इसे आप दूसरी तरफ से भी सिकने दें, कवर कर दें और दूसरी तरफ से भी लगभग दो मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर सिकने दें। और दो मिनट बाद ये देखिए बहुत ही मज़ेदार। अब मैं इस नाश्ता को पलट रही हूँ और ये देखिए दोनों तरफ से बहुत ही बढ़िया कलर आया है। नाश्ता बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो बस अब ये नाश्ता हमने दोनों तरफ से तैयार कर लिया है, इसे निकाल लेते हैं और सारे पीसेस हमें इसी तरह बनाकर तैयार कर लेने हैं। इस नाश्ता को मैंने व्रत वाली हरे धनिए की चटनी के साथ और आलू के रायते के साथ सर्व किया है। आप चाहें जैसे इसे खा सकते हैं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें।